दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे navi personal loan अपने मोबाइल से कैसे ले सकते हैं। इस वीडियो को स्टेप बाय स्टेप एंड तक जरूर देखते रहिए। सबसे पहले आपकी फ़ोन से गूगल प्ले स्टोर ओपन करेंगे और यहाँ पे सर्च कर लेंगे Navi लोन और यहाँ पे कुछ इस तरह एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टेन मिलियन प्लस यहाँ पे डाउनलोड है। आप देख सकते हैं टेन मिलियन प्लस डाउनलोड है फोर पॉइंट ज़ीरो रेटिंग के साथ। और यहाँ पे नीचे की तरफ आपको दिखा दूँ, टोटल चार स्टेप फॉलो करना है यहाँ पे, जैसे कि loan details, KYC, bank details and loan आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे सिर्फ चार स्टेप फॉलो करके इंस्टेंट आपके बैंक अकाउंट में लोन आप ले सकते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं Navi जो personal loan है यहाँ पे प्रोवाइड करता है दस हज़ार से लेके बीस लाख तक और इसका जो इंटरेस्ट रेट है nine point nine nine percent से लेके फोर्टी परसेंट पर एनम और टेन ईयर है तीन से लेके बहत्तर मंथ तक और प्रोसेसिंग फ़ी ज़ीरो से लेके सिक्स परसेंट तक। और यहाँ पे नीचे की तरफ एक एग्जाम्पल है, लोन अमाउंट अगर पचास हज़ार होता है और बारह महीने के लिए आपका टेन ईयर होता है, बारह महीने के लिए आप लोन लेते हैं तो क्या इंटरेस्ट रेट आएगा, ईएमआई क्या आएगा और आपका प्रिंसिपल अमाउंट कितना है, इंटरेस्ट रेट कितना है, डिटेल्स आप देख सकते हैं। और यहाँ पे नीचे की तरफ आप देख सकते हैं पर्सनल लोन में जो अप टू मिलेगा आपको बीस लाख तक, instant money transfer to bank account, hundred percent digital process, कोई भी फिजिकल मोड नहीं है, flexible loan and EMI option, zero pre closure charges. मतलब अगर आप चाहते हैं लोन का जो टेन्योर है ईएमआई से पहले सब कुछ लोन को सेटल करने के लिए, तो यहाँ पे प्री क्लोज आप कर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं जो होम लोन अमाउंट है अप टू दस करोड़ तक आपको मिलेगा, इंटरेस्ट रेट है, टेन्योर है अप टू ट्वेंटी फाइव ईयर्स, पच्चीस साल तक मैक्सिमम आपको होम लोन दिया जाएगा। इसके बाद होम लोन का क्या फीचर है डिटेल्स देख सकते हैं। इसी के साथ साथ Navi हेल्थ इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करता है जो विद इन टू मिनट्स आपको मिल जाएगा। यहाँ पे Navi जो हेल्थ इंश्योरेंस है आप देख सकते हैं cashless claim in twenty minutes, ten thousand plus cashless network in hospital, ninety seven percent claim settled ratio, hundred percent digital process, कोई भी फिजिकल प्रोसेस नहीं है, सब कुछ डिजिटली हो जाएगा। तो चलिए इसको हम इंस्टॉल करेंगे, सिंपली क्लिक करेंगे इंस्टॉल के ऊपर और इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद देखेंगे आगे का पूरा प्रोसेस। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। सिंपली इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद Navi का जो एप्लीकेशन है कुछ इस तरह इंटरफेस है और यहाँ पे आप देख सकते हैं पर्सनल लोन, नीचे की तरफ है हेल्थ इंश्योरेंस एंड यहाँ पे नीचे की तरफ है होम लोन। तो यहाँ पे सिंपली हम लॉगिन के ऊपर क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं लॉगिन एंड साइन अप। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर है डालना है, तो मोबाइल नंबर मैं डाल देता हूँ और मोबाइल नंबर डालने के बाद नीचे की तरफ करना है गेट ओटीपी और गेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी रिसीव होगा और यहाँ पे ओटीपी डाल के वेरीफाई कर लेना है। तो मुझे ओटीपी रिसीव हो चुका है, ओटीपी डाल देता हूँ और करता हूँ वेरीफाई के ऊपर क्लिक।
और जैसे ही वेरीफाई कर लेंगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है personal loan up to twenty lakh for seventy two month EMI। और यहाँ पे सबसे जो अच्छा बेनिफिट है आप देख सकते हैं ज़ीरो प्रोसेसिंग चार्जेस। आप देख सकते हैं ज़ीरो प्रोसेसिंग फ़ी है, कोई भी एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लगेगा, लिमिटेड टाइम पीरियड ऑफर है ये। ये लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर है जो ज़ीरो प्रोसेसिंग फ़ी है। तो चलिए यहाँ पे क्लिक करते हैं पर्सनल लोन के ऊपर और यहाँ पे अप्लाई नाउ के ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे कुछ इस तरह इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आपको फुल नेम डालना है, यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे फुल नेम जो आपका फर्स्ट नेम और लास्ट नेम पैन कार्ड पर है। इसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है एज पर पैन, मतलब जो पैन कार्ड में है सेम टू सेम डालना है। इसके बाद एंटर योर पैन नंबर, आपका जो पैन नंबर है डाल देना है। तो यहाँ पे तीनों डिटेल्स आपको सही से भरना है, फुल नेम, इसके बाद डेट ऑफ बर्थ, इसके बाद पैन नंबर। तो चलिए मैं सब कुछ डिटेल्स डाल देता हूँ। इसके बाद करेंगे नीचे की तरफ नेक्स्ट के ऊपर क्लिक। सो दोस्तों यहाँ पे मैं डिटेल्स डाल दिया, सिंपली क्लिक करता हूँ नेक्स्ट के ऊपर और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिखाएगा वेरीफाई योर डिटेल्स और वेरीफाइंग योर डिटेल्स दिखाने के बाद आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। और दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं एम्प्लॉयमेंट टाइप, इसके बाद है मंथली टोटल जो इनकम है। तो यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट टाइप में क्या ऑप्शन है आप देख सकते हैं, salaried, self employed, home maker, unemployed, student, retire. आपके केस में जो भी है सिलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ सेल्फ एम्प्लॉयड। इसके बाद टोटल मंथली इनकम, तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ बीस हज़ार। इसके बाद प्रोफेशन क्या है, यहाँ पे प्रोफेशन आपको सिलेक्ट करना है, doctor, chartered account, teacher, company secretary, lawyer, others. तो यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ अदर्स। इसके बाद आप देख सकते हैं स्पेसिफाई योर प्रोफेशन, तो यहाँ पे फ्रीलांसिंग डाल सकते हैं। अगर आप यूट्यूब चैनल या फिर वेबसाइट के ऊपर काम करते हैं, गूगल एडसेंस से पेमेंट आता है तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं। अगर स्टूडेंट आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप स्टूडेंट भी कर सकते हैं। स्टूडेंट सेलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं आपका मंथली इनकम कितना है, यहाँ पे डाल देना है। अगर कोई काम करते हैं आप पार्ट टाइम तो यहाँ पे डाल दीजिए दस हज़ार और यहाँ पे नीचे की तरफ आपको सिंपली करना है नेक्स्ट। आप देख सकते हैं नीचे की तरफ यहाँ पे करना है नेक्स्ट और जैसे ही नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे कुछ इस तरह इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे आपको कंफर्म डिटेल्स का ऑप्शन आ चुका है, यहाँ पे क्लिक करेंगे कंफर्म एंड कंटिन्यू के ऊपर क्लिक और जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं, आपको दिखा दूं ऊपर की तरफ आप देख सकते हैं get the best experience with this permission, SMS, contact, location, device, यहाँ पे परमिशन देना है। परमिशन देने के लिए सबमिट योर एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं सबमिट योर एप्लीकेशन और जैसे ही सबमिट कर देंगे आपका जो पर्सनल डिटेल्स है चेक किया जाएगा, आपका सिविल स्कोर चेक किया जाएगा। अगर सब कुछ ठीक रहेगा तो आपको सिविल स्कोर की बेसिस पर आपको क्रेडिट लिमिट दिया जाएगा जो पर्सनल लोन है। इसके बाद जैसे ही आपका बैंक अकाउंट ऐड करेंगे आपका जो क्रेडिट लिमिट है बैंक अकाउंट में डायरेक्टली मिल जाएगा। दोस्तों आपको दिखा दिया किस तरीके से आप navi personal loan ले सकते हैं अपने मोबाइल से स्टेप बाय स्टेप यही प्रोसेस को फॉलो करके। इस वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।